नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं vodafone idea कंपनी यानी vi कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि vodafone idea कंपनी की तरफ से एक बहुत ही बड़ा पावरफुल डिसीजन यहाँ पर लिया गया है। vodafone idea अपने 5G के ऊपर काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है और अपने 5G development already start कर दिया है, जहां पर vodafone idea ने ऑलमोस्ट 5000 टावर्स के अंदर 5G upgradation का जो प्रोसीजर है वो यहां पर स्टार्ट कर दिया है और यहां पर नोकिया के साथ पार्टनरशिप करके vodafone idea ये अपग्रेडेशन कर रहा है। लेकिन इससे भी चौंका देने बात यह है कि vodafone idea जो भी चाइनीज वेंडर्स के साथ इससे पहले टाई अप किया था वो सारे वेंडर्स को कैंसिल आउट कर रहा है। इसके बारे में क्या कुछ अपडेट अभी हमारे पास निकल के आए हैं बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा अपडेट है आपके और हमारे चैनल Tech Scan के ऊपर चल रहा है एक मेगा गिव है, जहां पर आपको मिलने वाला है एक ब्रांड न्यू Iphone 13। किस तरीके से गिव के अंदर पार्टिसिपेट करना है, वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक है गिव वाले वीडियो लिंक, उस वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और सिंपली एक महीने के अंदर आपको मिल सकता है एक ब्रांड न्यू Iphone 13 का एक सौ अट्ठाईस वेरिएंट। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर मैं vodafone idea कंपनी यानी vi कंपनी की बात करता हूं तो भारत के अंदर third largest telecom company 4G segment के अंदर काफ़ी ज़्यादा फेल यहाँ पर नजर आया है। हालांकि अगर मैं स्पीड की बात करता हूं तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन कुछ ऐसे बिजनेस स्ट्रैटेजी है जहां पर vodafone idea खड़े नहीं उतर पाए और इसी कारण से आज के डेट के अंदर काफ़ी खराब परिस्थिति है vi कंपनी का। लेकिन आपको पता है भारत के अंदर आत्मनिर्भर भारत का जो प्रोग्रेस है वो यहाँ पर चल रहा है। बीएसएनएल कुछ ही दिन के अंदर अपने 4G service को लॉन्च करेंगे और इसके अंदर पूरे तरीके से जो इक्विपमेंट यूज़ किया होगा, पूरे तरीके से जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया होगा वो मेड इन इंडिया होगा। मतलब भारत के अंदर आत्मनिर्भर भारत का जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट यहाँ पर बूस्ट किया जा रहा है। और आपको पता है भारत के अंदर एंटी चाइनीज कैंपेन भी यहाँ पर चल रहा है, मतलब चाइनीज जो इक्विपमेंट्स है उसे किस तरीके से उसके ऊपर डिपेंडेंस जो वो धीरे धीरे कम किया जाए, इसके बारे में हर एक जो चीज़ है वो यहाँ पर बातचीत चल रहा है। इससे पहले vodafone idea कंपनी की तरफ से क्लियरली बताया गया था, मतलब आज से कुछ साल पहले, कि हुआवे कंपनी जो एक चाइनीज कंपनी है वो जिस क्वालिटी का मॉडेम जिस प्राइस रेंज के अंदर भारत के telecom कंपनी को प्रोवाइड करते हैं वो सुपीरियर है। मतलब दुनिया के अंदर ऐसे कोई भी कंपनी नहीं है जो हुआवे जैसे इतना फास्ट है, इतना रिलायबल कंपनी है। लेकिन आज के डेट के अंदर vodafone idea अपने टावर्स के अंदर जो हुआवे का मॉडेम्स यहाँ पर लगवाया था उसे कैंसिल आउट करके मेनली नोकिया को दे दिया है। और नोकिया को ये इंस्ट्रक्ट भी किया गया है कि हुआवे के जो 4G modems है उसे आप स्वैप करके नोकिया के मॉडेम लगवा दो। नोकिया कंपनी के लिए ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है मेनली स्वाइपिंग का। इसका मतलब नोकिया हुआवे का जो भी मॉडेम्स है वो लेकर चले जाएंगे और नोकिया अपने मॉडेम्स को वहाँ पर इंस्टॉल करते हुए चले जाएंगे। अगर मॉडेम्स के बारे में आपको नहीं पता तो आपके घर के पास जो मोबाइल टावर है एक बार ऊपर देखिएगा, वहाँ पर बहुत सारे एंटेना वगैरह लगा हुआ होते हैं। नीचे जो एक स्टोर रूम जैसा रहता है जहाँ पर काफ़ी सारे मशीनरीज रहते हैं, तो वो सारे चीज़ को एक साथ मॉडेम्स कहते हैं। तो ये नोकिया के साथ वो स्वैप करने के लिए बोल रहा है, मतलब नोकिया का इंस्टॉल होंगे और हुआवे का वो लेकर चले जाएंगे।
तो इससे हमें क्लियरली दिख रहा है कि चाइनीज़ कंपनीज के ऊपर डिपेंडेंस जो वो धीरे धीरे कम किया जा रहा है। और इससे पहले vodafone idea अपने 5G trials के ऊपर नोकिया के साथ काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस यहाँ पर दिखाया था और इसी कारण से नोकिया के ऊपर डिपेंडेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। आपको पता है नोकिया जो है एक फिनलैंड की कंपनी है, फिनलैंड बेस्ड कंपनी है, उसके साथ चाइना का कोई लेना देना नहीं है और इसी कारण से जो चाइनीज़ कंपनी से उसे धीरे धीरे बाहर कर रहा है। हालांकि ऑफिशियली चाइनीज़ कंपनी का जो यूजेस है वो भारत के अंदर बैन नहीं है, लेकिन telecom कंपनी धीरे धीरे इस चीज़ को कर रहे हैं। दोस्तों हुआई कंपनी की तरफ से ये आशा दिखाया जा रहा है कि आने वाले नियर फ्यूचर के अंदर डेफिनेटली हुआई का एक अच्छे खासे फ्यूचर होंगे इंडियन मार्केट के ऊपर, लेकिन वो आशा धीरे धीरे कम होते नजर आ रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से हर एक telecom कंपनी यहाँ पर स्टेप्स ले रहा है चाइनीज़ ब्रांड के ऊपर, आने वाले टाइम के अंदर तो काफ़ी खराब वक्त आने वाले ये सारे चाइनीज़ कंपनी के लिए। उसी के साथ साथ नोकिया यहाँ पर हुआ है कि जो भी मॉडेम्स को स्वैप यहाँ पर करेंगे, नोकिया का मॉडेम्स जो वो 5G ready modem है। इसका मतलब दिल्ली एनसीआर के अंदर सिर्फ 5000 ऐसे मोबाइल टावर्स है जहां पर नोकिया और हुआई का ये जो स्वैपिंग प्रोसेस है ये कंप्लीट हो चुका है। इसका मतलब 5000 मोबाइल टावर्स 5G ready बन चुका है, 5G ready बन चुका है। जी हाँ दोस्तों, तो जब भी भारत के अंदर 5G spectrum का ऑप्शंस होंगे उसी के साथ कंपनीज को स्पेक्ट्रम मिल जाएंगे, वो फटाक से 5G service launch कर सकते हैं। इसका बैकवर्ड का जो प्रोसीजर है वो ऑलरेडी चल रहा है, मैक्सिमम जगह के अंदर कंप्लीट भी हो चुका है। तो ये सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SCRIBE करके पास में लाइक को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye, take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।